आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hi everyone, welcome to Doubtnut. आज हमारे पास क्वेश्चन है, find the domain of the function f x is equal to under root minus का log of log to the base x plus four by two log to the base two two x minus one by three plus x. तो अब हमें इसका domain निकालना है। तो domain के लिए हमें क्या क्या कंडीशंस पता होनी चाहिए। सबसे पहले तो जो अंडर रूट के अंदर वैल्यू है वो हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए या जीरो होनी चाहिए। तो ये जो पूरी वैल्यू है ये या तो पॉजिटिव या जीरो होनी चाहिए, ठीक है। अब सेकंड, जो लॉग का हमारा बेस होता है ये वाला, ये कभी भी वन नहीं होना चाहिए और दूसरी बात नेगेटिव नहीं होना चाहिए, और लॉग के अंदर जो वैल्यू है वो भी कभी नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, टू एक्स माइनस वन जो है, two x minus one should be greater than zero, ये हमेशा जीरो से बड़ा होना चाहिए। तो x की वैल्यू क्या आ गई, should be greater than one by two. तो अब x जो है वो तो वन बाई टू से बड़ा होना ही चाहिए। तो अब कहीं भी x हमारा वन बाई टू से छोटा आ रहा होगा ना, तो हम उस चीज़ को नेग्लेक्ट कर देंगे। ये हमारा आप मान लीजिए कंट्रोलिंग x आ चुका है, इसके नीचे जो भी x होगा उसको हम वहीं पे नेग्लेक्ट कर देंगे क्योंकि x हमारा वन बाई टू से बड़ा ही होना चाहिए। अब आगे बात करते हैं, आगे क्या है, x plus four by two, यहाँ पर जो ये बेस है x plus four by two, ये वैल्यू कभी भी माइनस वन के बराबर, सॉरी वन के बराबर नहीं होनी चाहिए, should not be equal to one. तो x plus four should not be equal to one, should not be equal to two. तो यहां से आ गया x should not be equal to minus two, ठीक है। अब अगली बात, x plus four by two जो है, x plus four by two ये हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, should be greater than zero. तो x plus four should be greater than zero, तो x should be greater than minus four. अब देखिए x should be greater than minus four है, तो हमने क्या बोला था कि ये जो है ये कंट्रोलिंग है, तो x should be greater than one by two है। तो यहां से भी यही यहाँ ये बोल रहा है माइनस फोर से बड़ा होना चाहिए, ये बोल रहा है वन बाई टू से बड़ा होना चाहिए, तो वन बाई टू से बड़ा ही होगा। यहाँ पर भी इससे भी हमें क्या पता चल रहा है कि x जो है वो वन बाई टू से ही बड़ा होना चाहिए। अब अगली बात पे आते हैं। अगली बात हमें क्या पता है, अब देखिए जो log है उसके आगे नेगेटिव लगा हुआ है, नेगेटिव साइन लगा हुआ है, तो अब नेगेटिव साइन लगा हुआ है तो जो भी ये log value solve करके देगा हमें, ये वैल्यू नेगेटिव ही आनी चाहिए, क्योंकि अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आ गई तो नेगेटिव का अंडर रूट तो डिफाइंड ही नहीं है, तो इसलिए ये वैल्यू को नेगेटिव होना पड़ेगा। तो अगर नेगेटिव होना पड़ेगा तो उसके लिए हमारे पास क्या क्या पॉसिबिलिटीज होती हैं मैं आपको समझाता हूँ। लॉग की वैल्यू नेगेटिव कैसे आती है, तो लॉग हमारा कैसे डिफाइंड होता है, लॉग मान लीजिए ऐसे डिफाइंड है, log b to the base a। तो अगर a की वैल्यू हमारी जीरो से वन के बीच में है, a की वैल्यू जीरो से वन के बीच में है और b की वैल्यू वन से बड़ी है, तब पहला केस, तब हमारा लॉग नेगेटिव आता है। और दूसरी बात, अगर a हमारा वन से बड़ा है तो b को हमारा जीरो से वन के बीच में होना पड़ेगा। मतलब कि आप देख रहे होंगे कि इन दोनों में से एक ना एक चीज को वन से छोटा होना पड़ेगा और एक चीज़ को वन से बड़ा होना पड़ेगा in order to get a negative value. तो हमें नेगेटिव वैल्यू के लिए ये कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ेंगी। तो अब आते हैं हम क्वेश्चन पे। तो x plus four by two जो है, अगर हम फ़र्स्ट केस की बात करें, x plus four by two को अगर हम ज़ीरो से वन के बीच में रखें, फ़र्स्ट केस पे हम स्टडी करते हैं, तो x plus four by two को अगर हम ज़ीरो से वन के बीच में रखेंगे तो x plus four, x जो है वो हमारा कहाँ से कहाँ तक होना चाहिए, माइनस फोर से टू तक। लेकिन अब देखिए इस ये वाला केस जो है इसको हमें आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हमने पहले ही बोल दिया है कि हमारा जो कंट्रोलिंग x है वो है x is greater, x should be greater than one by two, और यहाँ पर x हमारा वन बाई टू से बड़ा नहीं हो रहा है, तो ये चीज़ केस को हमें स्टडी ही नहीं करना है, इस केस को स्टडी करना छोड़ देते हैं। अब आते हैं सेकंड केस पे। सेकंड केस हमें क्या बोल रहा है, a जो है वो वन से बड़ा होना चाहिए, यानी कि x plus four by two हमारा वन से बड़ा होना चाहिए, यानी x plus four हमारा टू से बड़ा होना चाहिए, x should be greater than minus two, ठीक है। और b जो है वो हमारा जीरो से वन के बीच में होना चाहिए। B क्या है हमारा यहाँ पर, log two, log two x minus one to the base two divided by three plus x, divided by three plus x है, हाँ divided by three plus x। ये वैल्यू हमारी जीरो से लेकर वन के बीच में होनी चाहिए, ये बोल रहा है हमें, ठीक है। अब ये वैल्यू को जीरो से वन के बीच में लाना है, तो कैसे इसको सॉल्व कर लेते हैं। थ्री प्लस एक्स ये इधर जाएगा तो जीरो ही बन जाएगा, नहीं इसको अलग अलग हम सॉल्व कर लेते हैं। इसकी दो इनइक्वालिटीज बनेगी, यहाँ पर दोनों इनइक्वालिटीज अलग अलग मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा, कोई भी स्टेप मिस नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहली इनइक्वालिटी है log two x minus one to the base two divided by three plus x should be less than zero, should be greater than zero, sorry. तो ये वैल्यू को ग्रेटर देन जीरो होना है, तो इसके जो रूट्स हैं, अगर मैं इसको नंबर लाइन पे प्लॉट करूं तो इसके रूट्स क्या क्या हैं, माइनस थ्री, एक तो माइनस थ्री इसका रूट है, और जो हमारा ऊपर वैल्यू, जो ये वाली वैल्यू है, ये कब जीरो बनेगी, ये हमारी तब जीरो बनेगी जब टू एक्स माइनस वन जो है वो वन के बराबर हो जाए, two x minus one one के बराबर हो जाए, क्योंकि लॉग ऑफ वन जीरो होता है, तो टू एक्स की वैल्यू टू हो जाए, यानी एक्स की वैल्यू हो जाए वन, तो एक्स की वैल्यू वन पे आएगा, तो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। तो यहां से हमें x क्या क्या मिल रहा है, x belongs to minus infinity से माइनस थ्री यूनियन वन से इन्फिनिटी। लेकिन मेरे को पहले ही मैंने आपको बताया था कि x जो है वो वन बाई टू से बड़ा होना चाहिए, ये एक कंट्रोलिंग x है, यही हमें सब कुछ कंट्रोल कर रहा है। तो ये वाली जो वैल्यूज है ये तो कंसीडर ही नहीं करनी हमें, क्योंकि नेगेटिव वैल्यूज है, वन बाई टू से बड़ी नहीं है। तो अगर मैं इसका वन बाई टू वाली चीज़ का इंटरसेक्शन इसके साथ लूंगा तो मेरे को पता चल जाएगा कि x जो है वो कहाँ से कहाँ तक होना चाहिए, वन से इन्फिनिटी तक। ये आ गया फर्स्ट केस को सॉल्व करने पे। अब सेकंड केस की बात करते हैं। सेकंड केस क्या बोल रहा है, सेकंड केस में हमारा जो log Two x minus one to the base two divided by three plus x है, इसकी वैल्यू वन से छोटी होनी चाहिए, यानी log two x minus one to the base two should be less than three plus x, यानी कि two to the power three plus x should be less than two x minus one, यानी कि two to the power three x three plus x plus one should be less than two x. अब देखिए, अब हमें पता है कि जो x है वो हमेशा वन बाई टू से बड़ा ही होगा, ठीक है, और जो लेफ्ट हैंड साइड वाले और राइट हैंड साइड वाले दोनों के दोनों फंक्शंस या दोनों की दोनों टर्म्स हैं वो दोनों की दोनों इंक्रीजिंग है, ये भी इंक्रीजिंग है और ये भी इंक्रीजिंग है, हमेशा इंक्रीज करेंगे, ठीक है। तो ये हमेशा इंक्रीज करेंगे तो इसकी मिनिमम वैल्यू कहाँ पे आएगी, x equals to one by two पे। दोनों की minimum value x equals to one by two पे ही आएगी, क्योंकि ये हमेशा इंक्रीज करते जा रहे हैं, पॉजिटिव वैल्यूज पे हमेशा इंक्रीज करते जाएंगे। तो इसकी मिनिमम वैल्यू अगर मैं देखूं तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू आएगी इस वाले टर्म की, इस वाले टर्म की minimum value x equals to one by two put करने पे आएगी, कितनी आएगी, वन। और इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी, x equals to one by two जब मैं पुट करूंगा तो इसकी वैल्यू आएगी eight root two plus one. अब eight root two plus one इसकी मिनिमम वैल्यू है लेफ्ट हैंड साइड की, और इसकी मिनिमम वैल्यू है वन, और ये जो वैल्यू है लेफ्ट हैंड साइड वाली, ये वैल्यू बड़ी है। तो जब मिनिमम वैल्यू ही लेफ्ट हैंड साइड वाले की बड़ी है तो ऐसा तो कभी होगा ही नहीं कि वो राइट हैंड साइड से कभी छोटा होगा, क्योंकि मिनिमम वैल्यू ही जब इससे बड़ी है तो दोनों की मिनिमम वैल्यूज ही इससे बड़ी है तो, और हमेशा इंक्रीजिंग फंक्शन भी है तो कभी छोटा तो होएगा ही नहीं, हमेशा बढ़ता ही जाएगा, x जितना बढ़ाओगे उतना बढ़ता जाएगा। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि यहां से हमें x का कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, x belongs to phi, x हमारा फाई है इस वाले केस में। तो x अगर हमारा फाई है और यहां से x हमारा क्या है, वन से इंफिनिटी, और हमें क्या करना है, हमें x को, हमें इन दोनों का इंटरसेक्शन लेना है। तो इन दोनों का जब हम इंटरसेक्शन लेंगे, इंटरसेक्शन, तो इन दोनों का इंटरसेक्शन लेने पे मेरे को क्या मिलेगा, x belongs to phi, सीधा सीधा x belongs to phi मिल गया। तो अगर x belongs to हमें phi मिल चुका है, इसका मतलब क्या हो गया कि x की कोई भी वैल्यू के लिए ये जो फंक्शन है ये हमारा एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो इसका जो डोमेन आएगा वो आएगा x belongs to phi। तो हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो करेक्ट हो गया। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। Thank you and have a nice day.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।